संजे कुमार है, मैं बीए सेकंडर पढ़ता हूँ, मेरा सवाल है कि अल्ला को साइन्स के जरीए से साबित कीजिए कि वो एक है भाई ने सवाल किया कि साइन्स के जरीए साबित करो कि अल्ला है कि आप खुदा में मनते हैं? मैं तो मानता हूँ खुदा एक है लेकिन मेरे पड़ोसी एक भॉदा पर विश्वास करता हूँ और पहले सी मैं एक ही खुदा पर विश्वास करता हूँ माशाला बैज़ाब का सवाल है कि वो एक खुदा पर विश्वास करते है पत्तर की पुजा नहीं करते लेकिन उसका एक पड़ोसी है जो ब्रहम्मन ने वो पूचा क्या साइन्स के जरीए थाबित कर सकते कि खुदा एक है इसका पूरा जवाब मैं पहले कॉन्फरेंस में दिया था इस दा कुरान गॉड़् वर्ड जिसमें मैं थाबित किया था कि साइन्स के जरीए खुदा है और खुदा है पूरी तकरीर तकरीबं दो घंटे किये वक्त नहीं है मैं मुक्तर सा इसका जवाब दूँगा उसके लिए भी दूँगा जो खुदा में नहीं मानते और उसके लिए भी जो अनिक खुदा में मानते अगर कोई नास्टिक मुझसे पूछता है और कहता है कि खुदा नहीं है सबसे पहले मैं उसे मुबारक बाद दूँगा क्यूं? क्यूंके आम इनसान अंद विश्वास कर रहे उसके वालिद कृष्षने तो भी कृष्षने वालिद हिंदू तो भी हिंदू वालिद मुस्लिम तो भी मुस्लिम ये नास्तिक सोच रहा है कि जो मेरे वालिद खुदा में मानते है ऐसे गलत खुदा में मैं नहीं मानता हूँ तो वो सोच रहा है मैं उसे मुबारक बाद देता हूँ क्यूंके उसने इसलाम का पहला पार्ट जो शहादत है इसलाम में उसका पहला पार्ट का पहला भाग कहा है ला इलहा खुदा नहीं है अभी मुझे साबित करना चाए इल्ला ला सिर्फ अल्ला जो मैं इन्शालला करूँगा और उसके बाद मुम्मूस अल्लाव सल्लम यह जो लोग नास्तिक होते हैं जो साइंस में मानते हैं जैसे आपके ब्रहमने खुरान साइंस के उच्चा है लेकिन जब साइंस उनका मैयार है तो मैं साइंस के जरीए थाबित करूँगा इन्शालला जैसे मैंने पहले पूछा था मैं इस सानजान से पूछूँगा कि काइनात कैसे वुजूद में आएं तो वो कहेंगा ये काइनात वुजूद में आएं जिसे कहते बिग बैंग अपनी सारी काइनात एक गोला था फिर एक धमाका हुआ फिर गैलक्सीज हुए फिर स्टाज हुए चांद हुआ सूरज हुआ धरती हुई मैं पूछूँगा कब पता चला हो कहेंगा कि मुझे 40 साल पहले पता हुआ मैं कहुँगा ये तो मेरे कुरान मजीद में लिखा हुआ है 1400 साल पहले तुरे अंबिया में सुरा नंबर 21 आयत नंबर 30 में क्या वो जो लोग जुटलाते हुआ नहीं जानते कि ये धरती और आस्मान जुड़े वे थे कान अज़त कर फक्तना हुमा और एक धमाका हुआ और वो अलाइदा हुए ये जो आप कहे रहे बिग बैंग ये कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा हुआ है इसे कौन लिख सकता है तो वो कहेंगा हो सकता है ये फ्लुक है फ्लुक गल्दी ता गया है आरग्यमत करो मैं उससे पूछूँगा कि ये जो अपनी जमीन है ये धर्ती है इसका शेप क्या है तो वो कहेंगा पहले हम समझते थे ये धर्ती है जमीन चपती है प्लाट है अभी हमें पता चला कि ये गोल है तो मैं पूछूँ कब पता चला वो कहेंगा 1577 में सब फ्रांसिल ड्रेक जब जमीन के गोल सेल किये जहांस में उसे पता चला कि दुनिया गोल है मैं कहूँगा आपको पता चला अभी 300 साल पहले कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा हुआ है सुरे नाजियात में तुरा नमबर 79 वर्स नमबर 30 में आयत नमबर 30 में लिखावा है वे एव मेड दी अर्थ अज़ एन एक्सपैंस वल अर्थ बाद जाली का दहा हा हमने इस दुनिया को बैदवी शकल का बनाया है पैदे के तरह बनाया है आज की साइंस कहती है दुनिया पूरी गोल नहीं है उपर और नीचे से चपती है बैदवी शकल में और ये जो दहा है ये औस्ट्रिच का बैदा है शतल मुर्ग का बैदा है हम देखेंगे औस्ट्रिच का बैदा बिल्कुल जियोस्पेरिकल इंशेप है दुनिया की शकल का है तो गुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा है कि दुनिया बैदवी शकल की है जो हम आज जानते है ये कुन लिखाएंगा वो कहा हो सकता है कि आपका मुहम्म्मद ना वो बहुत जहिन वाले इंसान थे अर्ग्यू मत करो दूसरा सवार ये चान्द की रोशनी खुद की है कि दूसरे की है वो कहेंगा पहले पहले हम सोचते ही थे खुद की रोशनी है हमें साइंस ने भी बताया 100 साल पहले, 200 साल पहले, 300 साल पहले कि चान्द नी, जो चान्द की रोशनी है आगे जाओ, आगे जाओ, आगे जाओ, कुरान में लिखा है, कि यह आस्मान को हमने छद बनाया महफूस, आज साइंस केरती है, कि जब यह रेज है, अगर यह आस्मान नहीं होगा, तो इससे इनसान मर जाएंगे, इस फिल्टर दो यूवी लाइट, जिससे इनसानियत और जानदार चीज महफूज है, एक कुरान में जित में 14 सौ साल पहले लिख सकता है, कुन लिख सकता है, वोटर साइकल के बारे में, कुरान में लिखा तरहória के बारे है वोई कुरान में लिखा है एम्परियोलजी किस तरी किसे बच्चा पैदा होता है वगरा वगरा हजार से ज़्यादा आयते साइन्स के बारे में मैं पूछूंगा यह सब को लिख सकता है तो उसका जवाब सिर्फ एक ही हो सकता है वो है इस काइनात को बनाने वाला इस काइनात का खालिक और इस काइनात का खालिक इस काइनात के मालिक को हम कहते हैं अल्ला और कुरान मजीद में लिखा हुआ है कुरान मजीद के जरे में ये साबित करता हूँ साइन्स के जरे कुरान मजीद में छे हजार से जादा आयते है और इन 6000 आयतों में से 1000 से जादा साइन्स के बारे में कहती है और कुरान मजीद में एक भी आयत में जिसे साइन्स ने थाबित किया गलत है कुरान मजीद में ये भी लिखा है सुरह एकलास में सुरह नमबर 112 आयत नमबर एक में कुल हो अल्लाव आद कहो क्या लाइक है तो कुरान मजीद में साइन्स से ने टकराता है सब कुछ सही है तो उसे ये भी मानना पढ़ेगा कुल हो अल्लाव खुदा एक है अगर हो भ्राम्बन है तो मैं कहूंगा कि आपके स्थंदों की उपनिश्द में लिखा है चैप्टर नमबर 6 सेक्षन नमबर 2 श्लोका नमबर 1 में लिखा है एक कम एविदित्यम खुदा एक है दूसरा नहीं है आपके स्विता से उपनिश्द में लिखा है चैप्टर नमबर 6 श्लोका नमबर 9 में नाचस सेकसिज जनितान चादिपा उस इश्वर के कोई वालिद नहीं कोई वालदा नहीं और कोई रब नहीं वो सबसे हुचा है यही पैगाम दिया गया है स्वेतासर अपनिशद में चैप्टर नमबर 4 वर्स नमबर 19 और यजुरुवेद चैप्टर न नहीं कोई स्टैच्यू नहीं कोई स्कल्प्चर नहीं तो उस ब्रह्मन को बोलो आप अगर पढ़ेंगे रिगवेद यजुरुवेद उपनिशद उसमें लिखा है कि खुदा एक है और ये साफ तोर पे रिगवेद में लिखा है वॉल्यम नमबर एक हिम नमबर 164 वर्स न पुकारते हैं तो कई नाम से पुकारने की बिलकुल इजादत है नाम अच्छा होना चाहिए बहती होना चाहिए ये कुरान में जिखा है सुरह इसरा सुरा नमबर 17 आतनम एक सुदास लेकिन खुदा एक है और सिर्फ उसकी अबादत करना चाहिए मैं आप से पूछना जात प्रणा जातनी है नाम खुछना चाहिए